नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। दोस्तों, क्या आपने कभी जंगल जलेबी खाई है? जी नहीं, ये कोई मिठाई नहीं बल्कि एक फल है जिसका स्वाद बहुत मीठा होता है। इसे अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि विलायती इमली, मीठी इमली और गंगा जलेबी। आज इस वीडियो में आप जानेंगे जंगल जलेबी के बारे में, इसके फायदे, नुकसान और इस्तेमाल का सही तरीका। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी ही सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पर। जंगल जलेबी दिखने में कुछ ऐसी नजर आती है। ये इमली की तरह दिखती है। जब ये कच्ची होती है तो हरे रंग की होती है और पकने पर ये लाल रंग की होती है, लेकिन अंदर से ये सफ़ेद होती है। आमतौर पर ये अप्रैल से जून के महीने में होती है। इसके बहुत सारे औषधि गुण हैं जो आपकी सेहत को कई लाभ पहुंचा सकते हैं, लेकिन बहुत से लोग हैं जिन्होंने कभी इसके बारे में सुना ही नहीं है। ऐसे में वो इसके औषधि गुणों का लाभ उठा ही नहीं पाते। आज इस वीडियो में जानिए जंगल जलेबी के फायदे। जंगल जलेबी में विटामिन सी की मात्रा अधिक होती है। विटामिन सी एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है और हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसीलिए अगर आप जंगल जलेबी का सेवन करते हैं तो आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है। डायबिटीज रोगियों के लिए जंगल जलेबी काफी फायदेमंद मानी जाती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट के गुण पाए जाते हैं जो हमारे लिए काफी फायदेमंद है। jungle jalebi टाइप टू डायबिटीज के मरीजों के लिए काफी अच्छी है। कई आयुर्वेदिक दवाइयों में भी जंगल जलेबी का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन हाँ, इसका स्वाद मीठा होता है। ऐसे में डॉक्टर की सलाह के बाद ही इसका सेवन करें। पाचन शक्ति को बढ़ाने में जंगल जलेबी काफी मददगार है। इसके सेवन से पेट की सेहत अच्छी बनती है। जंगल जलेबी में कैल्शियम की अच्छी खासी मात्रा होती है, इसीलिए इसके सेवन से जोड़ों के दर्द में भी राहत मिलती है। दोस्तों, किसी भी चीज के फायदे और नुकसान दोनों होते हैं। कोई भी चीज नुकसान तब करती है जब आप उसे सीमित मात्रा में नहीं खाते, ज्यादा खा लेते हैं। अगर आप जंगल जलेबी भी सही मात्रा में नहीं खाएंगे, ज़्यादा खा लेंगे तो आपके शरीर को नुकसान भी हो सकते हैं। इसे ज़्यादा खाने से त्वचा संबंधी समस्या हो सकती है। दरअसल इसके फल के अर्क का बाहरी हिस्से का उपयोग सावधानी से करना चाहिए, क्योंकि ये त्वचा, आंखों में जलन जैसी समस्या पैदा कर सकता है। अगर आप गर्भवती महिला है या स्तनपान करा रही हैं तो आपको जंगल जलेबी खाने से परहेज करना चाहिए। इस फल का अत्यधिक मात्रा में सेवन करने से अपच की समस्या भी हो सकती है। साथ ही इसका ज्यादा सेवन करने से गुर्दों पर भी बुरा असर पड़ता है।
जंगल जलेबी एक इमली जैसी दिखने वाली औषधि है और ये जब कच्ची होती है तो स्वादिष्ट नहीं होती और जब ये पक जाती है तो imli जैसे ही इसमें फ़ायदे होते हैं। इसमें आयरन खूब है और इसमें कैल्शियम खूब है। इसमें विटामिन सी है जो हमारे चेहरे पर निखार लाता है। इसका पत्ता भी अपने यही फ़ायदे रखता है और इसका पका हुआ फल हमारे कई औषधीय गुण इसमें होते हैं, जैसे पेट का अच्छा होना, किसी को अगर हाजमा ठीक नहीं है तो वो इसे इस्तेमाल कर सकता है। किसी को वॉमिट आती है, उल्टी आती है तो वो इसको इस्तेमाल करके अपनी उल्टी को उसी वक्त दूर कर सकते हैं। जिनको एसिडिटी होती है वो लोग भी इसे इस्तेमाल से अपनी एसिडिटी दूर कर सकते हैं।
उम्मीद करते हैं अब आप समझ गए होंगे कि जंगल जलेबी क्या है, कैसी नज़र आती है, इसे खाने के क्या फ़ायदे हैं और अगर आपने इसे ज़्यादा खा लिया तो आपको क्या कुछ नुकसान हो सकते हैं। वहीं ऐसे कौन से लोग हैं जिन्हें इसे खाने से बचना चाहिए। अगर आप हमसे कुछ और भी जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर बता सकते हैं। आज इस वीडियो में इतना ही। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman Khan को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।